बहुत साल पुरानी बात है एक गाउं में एक चुडैल का साया था उस चुडैल से बचने के लिए गाउंवाले एक रोबोट बनाते हैं चुडैल को खतम करने के लिए अरे भाई रात होने वाली है वो चुडैल कभी भी आ सकती है क्या तुम्हारा ये रोबोट तयार हो गया अरे हाँ रोबोट अब रेडी है चलो चलते हैं चुडैल को खतम करने हाँ चलो और वो दोनों रोबोट के साथ आ जाते हैं चुडैल की गुफा में अरे क्या बात है मैं तो अभी तुम्हारे गाउं ही आने वाली थी तुमने तकलिफ क्यों की यहां आने की अब तुम हमारे गाउं फिर कभी नहीं आपाओगी आज के बाद क्योंकि आज हम तुम्हें खतम करने वाले है क्या तुम मुझे खतम करोगे तुम तो सिर्फ एक मामुली इंसान हूँ तुम तो मेरा बाल भी बाका नहीं कर सकते मुझे मालूम है कि हम ऐसा नहीं कर सकते इसलिए हमने बनाया है ये रोबोट जो तुम्हारा आज नामों निस्तान मिटा देगा क्या ये रोबोट है ये मुझे मार सकता है तुम्हें मार सकता है तुम्हें जला कर राख कर देगा इसके अंदर मैंने इतना डाटा फीट किया है कि इसे मैंने तुम्हें मारने के लिए ही बनाया है चुलैल को मारने वाला रोबोट और अब तुम मरने वाली हो रोबोट जाओ इस चुलैल को खतम कर दो ये तुमने मेरे रोबोट के साथ क्या किया तुम मुझे मारने आये थे ना लेकिन अब ये रोबोट तुम्हारे हैं जान लेगा अरे भाई अपनी जान बचा कर भागो अब ये रोबोट उस चुड़ैल के कंट्रोल में आ गया है दोस्तो अब आगे क्या होगा क्या रोबोट उन इंसान को मार देगा अब चुड़ैल को कौन मारेगा दोस्तो सवाल बहुत है लेकिन जवाब सिर्फ एक इसका अगला एपिसोड दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि इसका नेक्स पार्ट बहुत जल्दी आया तो अभी के अभी इस वीडियो को सेयर करना सुरू कर दीजे एम करते हैं 10,000 लाइक के लिए जल्दी से इस वीडियो में 10,000 लाइक कर दीजे तब हम इसका पार्ट 2 लेकर आएंगे दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और मैजिकल मॉरली स्टोरीज के वीडियोज हमेशा देखने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें